नमस्कार, आज हम बात करेंगे, VBT के आधार पे, complex compounds में, magnetic और geometric cracker की व्याख्या है। यारि, balanced bond theory के आधार पे, VBT के आधार पार हम, complex compounds में, magnetic और geometric cracker की व्याख्या कर सकते हैं। इसके लिए यह example लेकर कम बात करें, समझते हैं, एक example लेते हैं और उसी आधार पे हम समझते हैं, कि व्याशिप, potassium, hexacino, parate, second complex की बात करें, तो इसमें central metal, iron, और उसी जुड़े वे लिगें, sign, iron 26 होता है, atomic number, तो iron 26, 26 के आधार पे हम देखें, तो इसका argon 3D6, 4S2, इसके आधार पर स्पिन होता है, कि दो स्पिन होगा या हाइज स्पिन होगा या हाइज स्पिन होगा, लो स्पिन होता है, यदि परवल लिगेंट चुड़े रहे हैं, परवल लिगेंट, like as, sign, carbon, MS3, etc. परवल लिगेंट, जो स्पिन क्यों शोग करते हैं, क्योंकि परवल लिगेंट, metal के एक contact में आने, metal iron, metal atom के एक contact में आने, पर दोनों में इंट्रेक्शन होने से, इतनी sufficient मात्रा में energy release होती है, कि pairing के लिए required energy की पूर्थी हो जाती है, इस बात को में ऐसे समझ सकते हैं, कि pairing के लिए energy required होती है, वो यदि energy, metal or ligand के interaction से sufficient energy release होती है, रूर्षी पूर्थी हो जाती है, तो pairing हो जाती है, और यदि ligand weak है, तो metal or ligand के interaction से, इतनी मात्रा में या sufficient amount में energy release नहीं होती है, जिसके अफ़ाओं में pairing भी नहीं होती है, तो इसलिए यदि purple ligand है, तो pairing होगी, यहां पर साइनो, जो ligand है, वो purple ligand है, strong ligand है, strong ligand, metal के contact में आने पर sufficient amount में energy release करेगा, energy release होगी, तो वो energy pairing के लिए required energy की पूर्थिका देती है, जिससे pairing हो जाती है, तो यहां पर इरेक्टोलों की pairing हो जाती है, यह बास इसमें आ जाता है, यह इनर्सिक्ट हो जाता है, और दो deep particles vacant हो जाते हैं, अब यहां पर, जो 6 ligand है, साइनो ligand है, उनके लिए vacant orbital metal ने available करा दिये, विटी भी ही कहता है, कि metal अपनी coordination number के बराबर, vacant orbitals available कराता है, ligand के, तो यहां पर iron को जाते हैं, तो 6 vacant orbitals available कराता है, आप यहां पर 6 synoligand जाते हैं, अब यहां पर, जो, स्क्राइबस बनता है, वो दो p के, एक s और तिन p के, तो p2 s p3, d2 s p3, यहां दीटू, यहां बावर energy वाले, यहां पर रोल होने हैं, यहां लोवर cells रोल होने हैं, तो लोवर रोल होने हैं, तो 2 spin-hard यहां परवक्त, देटिक परवक जिसेकान यह OCTAHETL से शोकर ला है, d2, sp3, diabolization हो गया, geometry, diahedral हो गई, और अब यहां पे इसके पास electron, कोई भी electron पेर्ड नहीं है, unpaid नहीं है, सब के सब electron पेर्ड है, यदि electron सबी electron पेर्ड है, तो वो complex या specific, और यदि इसमें अन्पेड एलेक्टोन परजेंट है तो यहां पे कोई भी एलेक्टोन अन्पेड नहीं है सब के सब पेरी एलेक्टोन है इसमें लिए डायमेंटिक होगा तो यूमेट्री इसमें प्राइडल हो जाएगी देंजित है तो अन्पेडोल हो जाएगा और यह द्राइडल हो जाएगा और यह परबल लिगन चीह भी और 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 लेगेंग, असी होते हैं जासे कोबल्ट है किलिए है कोबार्ड हीना क्या कॉबल्ट कोबल्ट इसे क्या करें हम कोबल्ट, तो कॉबल्ट कोबाल प्लस टू है इसलिए यह 3d7 हो जाएगा दो लेकर्ण हो जाएगे तो यह बना कोबाल प्लस टू और 3d7 अब 3d7 है अब यहां पे जुड़ावा लिगेंड है वो परपन लिगेंड है नस्तरी बोस्पिन शो करेगा बोस्पिन शो करने के पाद एक लिपन बाच जाता है यह अन्पेंड लेक्रों पॉलिंग में इसका एक्सप्रसन लिया यह एक अन्पेंड लेक्रों 3d7 4d के अंदर पर मोट हो जाता है तो हमारे पास स्टेप्चर बन खी है कि 3d6 यहां से यह 2d को आटर्स वेकंड और दो यहां से एक अल्पर लेक्टों था वो 4D के अंदर हो गया यहां पे अभ छे जो एनस्ट्री लिगंद्स है शिक्स इनस्ट्री लिगंद्स कर लेंगे और लिगंद्स को वैटल गोटिंग बजाएंगे विए यहां पे हमने कहा कि एनस्तरी परबल लिगन होने का यह बोस्टिन बनाता है को बाल्ट में गुंद गेम के उपरित इलेक्टोनों का विभबन होने के पश्यात भी ट्यूएस्प त्री संकन की संभावना नहीं रहती है तो यह लेकिन मेंनिक रेक्टर के आड़ाद के जो है वो लो स्पिन कॉंप्लेक्स बनाता है और पॉलिज में क्या आता है कि 3D एलेक्टोन एक्साइट होकर 4D का विभबल में चलाता है नादक से बहुत दूर चलाता है इससे इंजली इनू कियाना सकता है इस कारणीसन कुल परवल अप्चाइट के रहता है ने किरुपई परफल अप्चाइट है यहां परवल अप्चाइक की रूप में परवल अप्चाइक, परवल डूर्यशि खैट रूप में me तो इस प्रकार다 इसके शेप की बात करेहकं, Ephra corporative term we know करें 2SV3 और इसमें 8 अन्प्रेड लेटोन पड़न पड़न है इसरे ये पैरामैनेटी इस प्रकार हां विबिटी के हकार पे जो कम्पेक्स कमपाउंड है उनकी जेमेट्री और उनके मैनेटिक प्रकार सकते हैं एक्समेंट कार सकते हैं थैंक्यू